हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मार्केट का एक दिग्गज स्टॉक जो कंटिन्यूसली गिर रहा है, इस कंपनी से, इस स्टॉक से एक रिटेल इन्वेस्टर ने काफ़ी होप लगा के रखी है, काफ़ी एक्सपेक्टेशन लगा के रखी है, लेकिन दोस्तों ये कंटिन्यूसली गिर रहा है, लेकिन इसका कुछ मेन रीज़न भी नहीं पता चल रहा है। लेकिन कुछ ऐसी कमेंट्री निकल के आ रही है कि क्या हम स्टॉक को इस गिरावट में बाय कर सकते हैं, ठीक है, क्या होल्ड कर सकते हैं, क्या लॉस या प्रॉफिट बुक कर सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ऐसा ही कुछ मैं आप लोगों को इस वीडियो में अपडेट करने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के ही अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं दोस्तों उस कॉमेंट्री के ऊपर। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो सीएनबीसी टीवी 18 की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूं, ठीक है। हम बात कर रहे हैं दोस्तों एसबीआई कार्ड की। एसबीआई कार्ड ने दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 5% की गिरावट दिखाई है। अपडेशन यहां पर देख सकते हो, ठीक है। यहां पर बताया गया है क्या बाय करें, क्या सेल करें, क्या होल्ड करें, ठीक है। तो मतलब रीजन भी कुछ सामने नहीं आ रहा, गिरावट भी कंटिन्यूसली हो रही है, ठीक है। तो हम देखते हैं नीचे कुछ ना कुछ ऐसे की पॉइंट्स मिलेंगे जो हमारी हेल्प कर सकेंगे, ठीक है। तो यहां पर बताया गया है SBI card and payment service limited continuously correct यहां पर देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी 5% हमें गिरते देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अगर हम 6 दिसंबर को बात करें तब भी ये 2% गिरा था, ठीक है। उससे एक दिन पहले भी हमें गिरावट देखने को मिली थी। देन उसके बाद अगर देखें in the last five day, last 5 दिन में स्टॉक में 3% तक का करेक्ट आ चुका है ऊपरी लेवल पे, ठीक है। और इस साल year to year to date, मतलब दोस्तों इस साल अगर शुरू में, मतलब जनवरी में किसी ने इन्वेस्टमेंट किया होता और अभी तक अगर वो होल्ड करता तो उसको 13% का रिटर्न मिल जाता, ये बताया गया है। जैसे कि देख सकते हो, invest in the stock have receive a return of almost 13%, ठीक है, 2021 ईयर टू डेट, ठीक है, ये बताया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न नहीं है इस गिरावट का, जो आपने देखा होगा कि कंटिन्यूसली ये स्टॉक, अ, नीचे आते जा रहा है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर रहा है, ठीक है। कंडीशन ये बन चुकी है कि क्या जो एक छोटा रिटेल इन्वेस्टर है जिसने एक हायर लेवल पे इसमें इन्वेस्टमेंट किया है, क्या वो एग्जिट करके निकल जाए। ये दिक्कत सबसे बड़ी आ, हमें सामने आते देखने को मिल रही है। एक छोटा सा रीज़न भी निकल के आ रहा है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो the new website the Kane site the company aims to get into the premium credit card space. मतलब दोस्तों एक नए बिजनेस में देखिए क्रेडिट कार्ड तो इश्यू करती है, लेकिन प्रीमियम क्रेडिट कार्ड स्पेस में क्या करने जा रही है, ये एंट्री करने जा रही है। और कुछ एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि इसके पीछे ही ये गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अब आप बोलोगे ये तो कुछ नया बिजनेस है, बिजनेस एक्सपेंड हो रहा है, लेकिन फिर भी क्या हमें गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों प्रीमियम क्रेडिट कार्ड जब इशू होगा उसके लिए बहुत क्राइटेरिया यहाँ पर फुलफिल होने वाला है। मतलब दोस्तों बिजनेस में पैसा लगेगा, लेकिन होप यही लगाई जा रही है कि वो बिजनेस नहीं चल पाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए premium credit card, premium credit card का जो दोस्तों बेनिफिट है, रिवॉर्ड है, ये इसके साथ मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग क्रेडिट कार्ड जो स्कोर है वो होना चाहिए, ठीक है, हाई इनकम लेवल होना चाहिए, ठीक है, और टाइप्स ऑफ एम्प्लॉय होना चाहिए, मतलब उसकी डिटेल निकाली जाएगी कि अगर आप जॉब कर रहे हो, आप किस कंपनी के एम्प्लॉय हो और आपकी जो कैटेगरी है वो किस बिहाफ पे है, ठीक है। डेजिग्नेशन देखी जाएगी, ठीक है, जॉब स्टेबिलिटी देखी जाएगी कि आपकी जॉब एक सिक्योर जॉब है या नहीं। तो ऐसे बड़े-बड़े पॉइंट अगर दोस्तों कवर करे जाएंगे, ठीक है, अगर मान लीजिए ऐसे गिने चुने व्यक्ति ही रहेंगे जिनको ये प्रीमियम क्रेडिट कार्ड क्या होगा दोस्तों इश्यू होगा, जिसमें कुछ बेनिफिट्स रहेंगे, कुछ रिवॉर्ड रहेंगे। अब ये बिजनेस दोस्तों देखा जाए तो एक नॉर्मल व्यक्ति इस बिजनेस को नहीं यूज़ कर पाएगा, मतलब इस क्रेडिट कार्ड को एक नॉर्मल व्यक्ति नहीं यूज़ कर पाएगा। तो इसके, इससे तो दोस्तों यही डाउट हमें देखने को मिल रहा है सबसे बड़ी प्रॉफिट बुकिंग का, जो कंटिन्यूसली हमें देखने को मिल रही है। अब आपको पता है दोस्तों कि खाली एक ही कंपनी मार्केट में लिस्ट है क्रेडिट कार्ड वाली, जिसका नाम है SBI card and payment service limited. और इन सबसे ऊपर दोस्तों आपको पता है HDFC bank lead कर रही है। इसको 6 महीने के लिए दोस्तों बैन भी किया गया था आरबीआई ने। आपने देखा होगा नए क्रेडिट कार्ड इशू करने में कुछ इनकी सर्विस में गड़बड़ी आई थी, कुछ कस्टमर को दिक्कत हुई थी, जिसके लिए एचडीएफसी बैंक को क्या कर दिया गया था, नए क्रेडिट कार्ड इशू करने में बैन कर दिया गया था। जब इनके पास दोस्तों मौका था कि उस लीडिंग पोजीशन को हासिल कर सके, लेकिन दोस्तों क्या हुआ कि उस समय तो आईसीआईसीआई बैंक ने सबसे ज़्यादा क्रेडिट इशू करी, जो है क्रेडिट कार्ड है वो सबसे ज़्यादा इशू किए थे, ठीक है। लगभग जो एचडीएफसी बैंक है उनके 1.5 करोड़ क्रेडिट कार्ड अपने देश में बटे हुए हैं, ठीक है। एसबीआई कार्ड जो एसबीआई बैंक है, मतलब एसबीआई कार्ड है, उसके सवा करोड़ मतलब 1 करोड़ 20 लाख के समथिंग यहाँ पर क्रेडिट कार्ड बटे हुए हैं। और उसी बीच दोस्तों हर महीने जब सिलसिला चल रहा था कि क्रेडिट कार्ड का अपडेट आता था, ठीक है, और देखा जाता था कि कौन सबसे कम जो बैंक है वो सबसे ज़्यादा क्रेडिट कार्ड इशू करी, तो उसमें आईसीआईसीआई बैंक का ही सबसे ज़्यादा नाम आता था। मतलब एसबीआई की तरफ ज़्यादा कस्टमर फोकस नहीं कर रहे थे। तो कुछ ऐसी दिक्कत हमें देखने को मिल रही थी उस समय। अब शायद हो सकता है कि उस दिक्कत का अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव देखने को मिल रहा है, हम इस प्रकार से बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी एक नए स्पेस में इन एंटर करने का दोस्तों यहाँ पर अपडेट आया है और यही शायद शेयर होल्डर को पसंद नहीं आ रहा है।
और उसी के साथ साथ अगर देखें तो एस बी I card और H D F C card के लिए दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी भी है, क्योंकि अगर देखा जाए तो सिटी बैंक एंड एमएक्स दोस्तों ये एग्जिट कर रहे हैं क्रेडिट कार्ड बिजनेस से हमारे देश से, ठीक है। मतलब ये कंपनियां, ये बैंक हो सकती है कि शायद आप क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करें, इनका तो परफॉर्मेंस से शायद कम होते देखने को मिल रहा है, तो जिसके कारण इनकी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ रही है, तो ये एग्जिट कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, काफ़ी अच्छी एसबीआई और एचडीएफसी बैंक के पास, ठीक है। और एचडीएफसी बैंक तो दोस्तों आपको पता है लीडर है, लीडर के बाद एसबीआई का नाम आ जाता है, ठीक है। तो एक पॉजिटिव अपडेट ये है, लेकिन उसका कुछ प्रभाव हमें नहीं देखने को मिल रहा है। और उसी के साथ अगर देखें तो कुछ यहीं पर ऐसा कुछ नेगेटिव पॉइंट भी है, ये देखिए यहाँ पर बताया गया है कि manually the State Bank of India has start charging its credit card customer a fees of 99 plus taxes on all EMI purchases for this month. मतलब दोस्तों मान लीजिए कि आपने अगर क्रेडिट कार्ड को कहीं पर इशू किया, ठीक है, मतलब क्रेडिट कार्ड आपने यूज़ किया और ईएमआई में अगर आपने वहाँ पर पेमेंट करना की सोची, मान लीजिए आपने मोबाइल खरीदा, आपने सोचा कि चलो ठीक है मैं हज़ार रुपये महीने के हिसाब से ईएमआई पे करूँगा, ठीक है, या कुछ बड़ी सी टीवी, या आपने मान लीजिए कि ई कॉमर्स वेबसाइट से परचेज़ की, या कहीं और दूसरी बैंक मतलब पेमेंट में जो मेथड है या किसी दूसरी वेबसाइट से आपने ये कार्ड को मतलब यूज़ किया, तो दोस्तों उस पर आपको क्या देना पड़ेगा, 99 प्लस 99 रुपीज़ प्लस जो टैक्स आएगा वो आपको देना पड़ेगा। तो दोस्तों ये भी काफ़ी बेकार हमें न्यूज़ देखने को मिल रही है, ठीक है। देखिए एस बी I card के लिए तो ये एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है कि 99 प्लस टैक्स ये कंपनी में जाते देखने को मिलेगा, एक रेवेन्यू का सोर्स जनरेट हुआ। लेकिन दोस्तों आपको तो पता है कि एस बी I card के तो काफ़ी सारे कार्ड बटे हैं। अब कार्ड होल्डर को तो ये न्यूज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी, ठीक है। अब कार्ड होल्डर में से ही आधे ऐसे लोग हैं जो S B I card and payment service में इन्वेस्टमेंट करके बैठे हैं, तो उनने सोचा है कि हम कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम कंपनी को दें, ठीक है, वो हमको दे रही है, तो एक काम करते हैं हम प्रॉफिट बुकिंग करके पैसा निकाल लेते हैं। तो ऐसा कुछ हमें एक <laughs> अपडेट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसे कुछ मेन रीज़न है जो गिरावट हमें दिखा रहे हैं। और उसी के साथ अगर हम देखें स्टॉक का परफॉर्मेंस, तो देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी साढ़े तीन परसेंट गिरा। अगर मैं इस हायर लेवल से बताता हूँ, ठीक है, कि ये हायर लेवल पे जब ये स्टॉक था, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ तक इसने गिरावट दिखाई, तो इसको कंपेयर करते हैं, ठीक है, इस हायर लेवल से। तो यहाँ तक तो दोस्तों लगभग अगर देखा जाए तो हाँ साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा की ही गिरावट थी। इसका प्रीवियस क्लोज आप देख सकते हो नौ सौ पचपन रुपये पचहत्तर पैसे था, वही प्राइस पे ओपन हुआ, ठीक है। और हाई लगाया दोस्तों नौ सौ तिरसठ रुपये पंचानवे पैसे और लो लगाया दोस्तों नौ सौ बीस रुपये, ठीक है। काफ़ी सिचुएशन बदलते देखने को मिली। लास्ट पाँच दिन में भी देखेंगे तो दोस्तों काफ़ी बड़ी गिरावट आ चुकी है। इस हायर लेवल से अगर देखेंगे तो नौ परसेंट की गिरावट आ चुकी है। आप देख सकते हो लगभग नब्बे पॉइंट स्टॉक गिर चुका है। लास्ट एक महीने में भी स्टॉक दोस्तों चौदह परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। पहले तो यहाँ तक गिरावट थी, ठीक है, तेरह परसेंट की, देन उसके बाद ये रिकवरी हो चुकी थी, तेरह परसेंट की गिरावट आठ परसेंट पे रिकवर हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद ये हायर लेवल से इसमें काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है, नौ परसेंट की डबल से लगभग। अगर देखें तो लास्ट एक महीने में स्टॉक पंद्रह परसेंट गिर चुका है और ये पंद्रह परसेंट ही दोस्तों काफ़ी यहाँ पर सिचुएशन को क्या कर रहा है, क्रिएट कर रहा है। बाकी अगर अगर एक साल का परफॉर्मेंस देखें तो तेरह परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो मैंने अपडेट में भी बताया। लास्ट पाँच साल, केवल पाँच साल तो कंपनी के हुए नहीं है, यहाँ से तो अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली थी एक लोअर पॉइंट पे, ठीक है। तो बात यही आ जाती है कि क्या करें, बाय करें, होल्ड करें या सेल करें। देखिए सबसे पहले मैं अगर मैं आप लोगों की जगह हूँ, ठीक है, तो मैं दोस्तों लॉस में एग्जिट नहीं करूँगा। सबसे बड़ी दिक्कत तो आपकी ये सॉल्व कर दी, ठीक है। हाँ, होल्ड करने का रहा तो एग्जिट नहीं करूँगा तो होल्ड तो करूँगा ही, ठीक है। ये दो तो आप लोगों की जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट होगी। अब दोस्तों आप लोगों को लग रहा है कि बाय करें या नहीं करें, देखिए मेरा क्या ओपिनियन है, इसको रिकमेंड नहीं मानना, ठीक है। अगर मैं आप लोगों की तरह अगर सोचता तो मैं क्या करता, मेरा ओपिनियन बता रहा हूँ, रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। देखिए स्टॉक गिर रहा है, अगर आपने सोचा है कि मेरे को S B I card and payment service limit में पचास क्वांटिटी खरीदना है, ठीक है, तो मैं सोचता कि यार स्टॉक लास्ट एक महीने में पंद्रह परसेंट गिर चुका है, ठीक है, तो मैं इस प्राइस पे क्या करता हूँ, बीस क्वांटिटी परचेस कर लेता हूँ, ठीक है। अगर स्टॉक यहीं से भाग गया तो मैं आगे और खरीद लूँगा, ठीक है। अगर यहाँ से और मान लीजिए स्टॉक सौ पॉइंट गिर जाता है या पचास पॉइंट, तो वहाँ पर मैं बीस क्वांटिटी और ऐड करूँगा, ठीक है। और उसके बाद अगर भाग जाता है तो मेरा एवरेज तो मिल गया था, ठीक है, चलो ठीक है, मैं प्रॉफिट में आने लगा हूँ, फिर मेरी जो दस क्वांटिटी बची मैं आगे खरीद लूँगा। और अगर गिर जाता है वो तो आप वहाँ पर दस क्वांटिटी परचेज कर लीजिए। अब आपका इन्वेस्टमेंट का प्लान भी खत्म हो गया, आपने हर गिरावट पर अपना क्या कर लिया है दोस्तों, परचेसिंग कर लिया। अब ये इतना बेकार स्टॉक तो नहीं है जो इतनी नीचे आ जाएगा। आप एक्सपेक्टेशन लगा के बैठे हो कि ये स्टॉक अगर पाँच सौ आ जाएगा तो दोस्तों इससे तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, क्योंकि कंपनी कुछ ना कुछ तो रीज़न निकाल ही देगी एक पॉजिटिव सेंटिमेंट में, ठीक है। तो अगर आप इस प्रकार का अगर आपका माइंड यूज़ करोगे तो दोस्तों आप एक लॉन्ग टर्म में एक अच्छे इन्वेस्टर बन सकते हो, ठीक है। तो प्लीज़ प्रॉपर तरीके से सोच के समझ के ही इन्वेस्टमेंट करा करें। जब तक आपकी इच्छा नहीं हो तब तक कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना, चाहे वो कितनी भी ए रेटिंग वाली कंपनी हो, ठीक है, करोड़ों का बिजनेस कर रही हो, करोड़ों का प्रॉफिट निकाल रही है, डेट फ्री कंपनी हो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं कंपनी में, फिर भी दोस्तों अपने को तो अपना टेक्निकल नॉलेज आना चाहिए, ठीक है। तो ये था दोस्तों S B I card and payment service limited पे हमारा अपडेट। ये अपडेट अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो thank you दोस्तों।